एवरीवन, स्वागत है आपके अपने चैनल सरकारी नौकरी में। बेसिक व माध्यमिक में नब्बे हज़ार शिक्षकों की भर्ती होनी है। विज्ञापन इसी माह निकाला जाएगा, इसी जनवरी में, और छः महीने में वैकेंसी को पूरा कर लिया जाएगा। योगी आदित्यनाथ का शुरू से ही कहना है, जो भी वैकेंसी निकालें, अगर जनवरी में निकालें तो जुलाई में इन सभी नवनियुक्तों को, अध्यापकों को सीधे विद्यालय में भेज देना है, कार्यभार ग्रहण करा देना है। तो देखना होगा कि आपकी वैकेंसी निकाल करके कार्यभार ग्रहण करा पाते हैं कि नहीं छः महीने में। वैसे चुनाव का समय है, करा भी सकते हैं। अगर किसी तरह की बाधा नहीं आई, अगर किसी तरह की बाधा उत्पन्न नहीं हुई तो यह बिल्कुल ही ज्वाइनिंग करा सकते हैं। तो छः महीने में वैकेंसी निकालने की बात कर रहे हैं। अगर बात करें सबसे पहले कौन सी वैकेंसी निकलने वाली है, तो माध्यमिक शिक्षा के सहायता प्राप्त स्कूलों में पंद्रह हज़ार पाँच सौ आठ जो एल टी ग्रेड की वैकेंसी है वो आने वाली है। वह प्रवक्ता के पदों पर वैकेंसी आने वाली है। इसी माह इसके लिए विज्ञापन जारी होगा। अगर बात करें अगर प्राइमरी की वैकेंसी की, पचास हज़ार के आसपास वैकेंसी निकालने को बोल रहे हैं। बाकी अगर बात करें अगर लगभग आठ हज़ार वैकेंसी इनके पास एल टी ग्रेड में है और लगभग लगभग प्रवक्ता के पास, प्रवक्ता के लिए इनके पास पैंतालीस सौ से पाँच हज़ार वैकेंसी है। तो इस तरह ये जो वैकेंसी है लगभग साठ से तिरसठ हज़ार होती है। बाकी जो अन्य वैकेंसी जो बच जाती है, जूनियर के लिए अगर बात करें तो जूनियर के लिए लगभग पाँच हज़ार से ऊपर वैकेंसी निकाल रहे हैं। तो अन्य भी, अन्य जो भी शिक्षा विभाग से जुड़े जितने भी क्लर्क वगैरह होते हैं, चपरासी वगैरह होते हैं, सबको जोड़ते हुए उनके पास नब्बे हज़ार सीट है, जो कि इस साल ये निकाल करके छः महीने में वैकेंसी को पूरा करना चाहते हैं। क्योंकि आपको पता होगा टीजीटी पीजीटी की वैकेंसी भी लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास है। जीआईसी की वैकेंसी इन्होंने निकाली दिया है। तो इस तरह से सब कुछ जोड़ते हुए इनके पास नब्बे हज़ार जो सीटें हैं, सब कुछ ही छः महीने के अंदर भरना चाहते हैं। सभी नवनियुक्तों को ये जुलाई में स्कूल में भेजना चाहते हैं। तो देखना होगा कि अब जुलाई में स्कूल भेज पाते हैं कि नहीं। फिलहाल वैकेंसी तो काफ़ी सारी आने वाली है। नब्बे हज़ार पदों पर भर्ती होगी तो नब्बे हज़ार लोगों को रोज़गार मिलेगा, जो काफ़ी अच्छा रहेगा। जो दिव्यांग अभ्यर्थी हैं उन्होंने भीख मांग करके विरोध दर्ज किया। इनका कहना था कि हम चौदह दिसंबर से लगातार धरने पर बैठे हैं, आज मंगलवार हो गया है, तेईसवां दिन है, यानी कल इन्होंने बाईस दिन की बात कही थी, बाईस दिन पूरे हो गए, तो आज इनका तेईसवां दिन है, लेकिन अभी तक इनकी मांगें नहीं मानी गई। क्या है इनकी मांगें? तो तीन परसेंट आरक्षण इनको दिया जा रहा है, इनके साथ छलावा किया जा रहा है। चार परसेंट आरक्षण की इनकी ज़रूरत है, जो कि सबको दिया जाता रहा है। साथ ही बैकलॉग की जो सीटें हैं उनको भी जोड़ी जानी चाहिए। तो मैं काफ़ी बार बताया हूँ, लगभग एक हज़ार लोग इससे लाभान्वित होंगे अगर इन्हें चार परसेंट आरक्षण मिलेगा। और साथ ही बैकलॉग की सीटें अगर जोड़ते हैं तो भी एक हज़ार के आसपास हैं। दोनों को मिला दिया जाए, हो सकता है डेटा थोड़ा इधर उधर हो सकता है, दोनों को मिला देने पर लगभग नियर अबाउट दो हज़ार के आसपास सीटें बन रही हैं, जो कि दिव्यांगों को, नए दिव्यांगों को इसमें लाभ मिलेगा, जो लोग अभी चयनित नहीं हैं। एसएससी की बात करें तो हज़ारों पदों पर भर्ती अगले माह की जाएगी। एमटीएस का दो फरवरी और कांस्टेबल जीडी के लिए पच्चीस मार्च से आवेदन जो है मांगे जा सकते हैं। आपको पता होगा एसएससी सीजीएल की वैकेंसी आ चुकी है ऑलरेडी। तो ऐसे में जो बच जाता है वह एमटीएस और कांस्टेबल, क्योंकि सीएचएसएल ऑलरेडी आ चुका था, तो ऐसे में नेक्स्ट के लिए भी सी सी एच एस एल वगैरह आता रहेगा। फिलहाल ये एम टी एस के लिए और कांस्टेबल जी डी के लिए ये जो आवेदन है जल्द ही शुरू होने वाले हैं और हज़ारों पदों पर इसमें भाग्य अभ्यर्थी जो है आजमाएंगे।
बात करें 3rd Counselling की, तो 3rd Counselling इसी जनवरी में होने हैं। आंसर की का मुद्दा लटक गया और उसे लटका दिया गया जानबूझ करके। तो अभी आंसर की के मुद्दे के नाते ऐसा नहीं है कि 3rd Counselling रुकने वाला है। 3rd Counselling पर अभ्यर्थी लगातार इस पर हावी हैं और 3rd Counselling कराएंगे। साथ ही 22,000 सीटों को अगर बात करें तो 22,000 सीटों पर अभी कोई डेट नहीं मिला हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में मामला लगा हुआ है। जैसे कोई डेट मिलेगा, 22,000 सीटें जुड़ती हैं तो 4th Counselling पर बिल्कुल अमल किया जाएगा और 4th Counselling होकर रहेगा। बात करेगा संशोधन वाले अभ्यर्थियों की, जो संशोधन वाले अभ्यर्थी लगातार लगभग एक महीनों से बैठे हुए हैं एस सी ई आर टी कार्यालय पर और अपनी मांग को लेकर के लगातार वहां पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। ऐसे अभ्यर्थियों की मांग अभी तक तो नहीं मानी गई है। साथ ही जो जिम्मेदार है उनका कहना है कि बातों को सुन लिया गया है और उस पर विचार विमर्श किया जा रहा है। कुछ पर जो शासन स्तर पर एक स्पेशली उस पर ध्यान दे करके उनका विचार विमर्श किया जाता है। जो अभ्यर्थी कहीं, अ, संशोधन कराना चाहते हैं, जैसे ही जवाब आएगा, हमारे हाथ में नहीं होता है, उच्च स्तर पर जैसे ही वहाँ से कोई जवाब आता है अभ्यर्थियों को दे दिया जाएगा। फिलहाल 28 दिन में इन्हें कोई इस तरह का आश्वासन अधिकारियों से नहीं मिला है अभ्यर्थियों को जिससे वो अपने घर जा सकें। उनका कहना है कि आमरण अनशन करेंगे और यहीं प्राण त्याग देंगे जब तक कि हमें संशोधन नहीं मिलेगा। या तो हमें भर्ती दो या हमें अर्थी दो, इस तरह का उन्होंने नारा लगाया है, टैगलाइन बोला है अपना। फिलहाल अभी देखिए आगे क्या होने वाला है। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।